जैसे कि मैंने आपको बताया कि हम ग्राम कांदुल में हैं तो यहां के जो सरपंच है स्री लहरे जी उनसे हम पूछेंगे कि गाउं का विकास और कोरोना काल में कैसे उन्होंने अपने काम को विस्तार रूप्श दिया है उसकी जानकरी हम सिधा सरपंच जी से पूछते हैं अब लगभक नव से दस मैंने हो रहे हैं आपको जीत के आहां ने सरपंच की पत की जो घार है उसको पकड़ने में तो सर को देखते हुए अभी आपने अपने गाउं में क्या क्या विकास का काम किये और को देखते ही साथ ही साथ से नेटाइजर और मास्क वित्रण अबने नालियों का सफाई उसके बास अब क्या रहे हैyu कि आखने हैं करें भूं का सिकले में हालि में इक सुना था भवं कर निरमान हो रहे है यह कप से हो रहें तर भवन की निर्मान करोना के पहले करोना के साथ कुछ और लोग भी ले हैं उसे से पूसते हैं गाओ का विकास कैसा है इसलिए नहीं हो पा रहा है क्योंकि करोना काल में है और हम लोग तो प्रास्ता और रखे भी हैं कि काम का और जो कोरोना काल में जो चल रहा था उसका पूरा दिखते हुए हर व्यक्ति को जितने भी रहे थे मितानीन है यहां का अंगनबारी कार्य करता है इन लोग को पूरा मास्क दिया गया तथा गाउं में भी वितरन किये गये हैं जगा जगा हर 15 दिन एक महिना ऐसे में सेनेटा बिवस्था किया गया था जो 14 दिन के लिए कोरंटाइन के अगर रखा गया था हमारे गाउं में एक 15 जी लोग बहार में रहते थे जो पढ़ाई करते थे उन लोग भी यहां आये थे तो उसको हम लोग बहार में उसको एक भवन है हमारे पास समरस्ता भवन जो पहले से बन चुका है उसी में 14 दिन के लिए उसको कॉरेंटाइन भी रखा गया था हमारे गाँ में हभी एक नाली का निर्मान भी चल रहा है नाली का कार चल रहा है और आगे और करने का है कि विकास हुआ है हमारे साथ और कुछ भी लोग है सर आपका नाम क्या है नकुल वर्मान आपको अपना परचे देंगे मैं कांदूल के निवाशी हूँ आपको देखते रहे लगता है सरपंजी का कितना बढ़िया हुआ है कि नहीं हुआ है अच्छा है काम अभी तो अभी न तब तक लिए आप देखते रहे लिए सेमें टू मेरे में राजपूर केमरा और नवीन दक में साथ रैपूर